हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्मेशन में नजर आ रही है। काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर इनकी लाइफ में रहने वाली है। कुछ इस तरह की हथेली की शेप यहाँ पर जो एक हार्ड वर्किंग नेचर के साथ साथ काफी अच्छी एनर्जी और स्टेमिना को भी शो कर रही है। अब देख सकते हैं फिंगर्स यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट हैं इनकी और फिंगर्स की थिकनेस काफी अच्छी है। फिंगर्स के जो बेस फैलेंजेस हैं काफी थिक नजर आ रहे हैं। इन एरिया से आप देख सकते हैं जो अच्छी एनर्जी और स्टेमिना को शो करते हैं। साथ ही साथ कुछ खड़ी रेखाएँ आपको यहाँ पर नजर आ रही होंगी। इस तरह की खड़ी रेखाएँ फिंगर्स के ऊपर होना काफी अच्छा माना जाता है। इस तरह की रेखाएँ होने से व्यक्ति की जो नेचर रहती है काफी फ्रेंडली रहती है। और अगर हम लेंथ की बात करें तो इनकी यहाँ पर सूर्य फिंगर और गुरु फिंगर में थोड़ा डिफरेंस है। सूर्य फिंगर थोड़ी ज्यादा लंबाई में नजर आ रही है अगर हम कंपेयर करते हैं इनकी गुरु फिंगर के साथ, जो इंडिकेट करती है काफी अच्छी क्रिएटिविटी को। यहाँ क्रिएटिविटी का लेवल काफी अच्छा रहेगा और गुरु फिंगर का शॉर्ट होना यहाँ पर लीडरशिप क्वालिटीज को थोड़ा सा कम करता है। अदरवाइज गुरु फिंगर की जो स्ट्रेंथ है, जो शेप है वो काफी अच्छी है। इवन गुरु माउंट भी अच्छा है, जिस वजह से फैमिली की तरफ से अच्छे सुख रहेंगे। और जो इनकी शनि फिंगर है वो भी यहाँ पर काफी स्ट्रांग नजर आ रही है। बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर यहाँ पर काफी अच्छे बेनिफिट्स इन्हें देंगी। हार्ड वर्किंग नेचर इनकी बनेगी और लाइफ में अपने हार्ड वर्क की वजह से यह काफी अच्छी गेन प्राप्त कर सकते हैं। आगे देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर को। मरकरी फिंगर की लेंथ यहाँ पर सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँचती हुई, बिल्कुल स्ट्रेट मरकरी फिंगर इन्हें इंडिपेंडेंट स्वभाव का इंसान शो कर रही है। और मरकरी फिंगर और सूर्य फिंगर के बीच में जो गैप यहाँ पर नजर आ रहा है वो यहाँ पर इनकी इंडिपेंडेंट एंड रिस्पॉन्सिबल नेचर को भी शो करता है। ओवरऑल मरकरी फिंगर का स्ट्रेट होना और बिल्कुल सीधा और सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुँचना इस फिंगर का इंडिकेट करता है काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को और साथ ही साथ काफी अच्छे बिजनेस एक्यूमेन को भी। तो बिजनेस करने की क्षमता काफी अच्छी रहेगी इनके भीतर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इनकी सभी लाइंस और सभी माउंट्स इनके बारे में क्या-क्या इंडिकेशंस हमें देते हैं। तो माउंट्स को चेक करने के लिए यहाँ पर एक लाइन मैं ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं कोई भी माउंट यहाँ पर लो सेट होता हुआ नजर नहीं आ रहा। सभी माउंट्स को काफी अच्छी स्पेस मिलती हुई दिखाई दे रही है। और वन बाई वन सभी माउंट्स को चेक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो गुरु माउंट है, गुरु माउंट पर ऊपर की तरफ चलने वाली तीन रेखाएं मुझे नजर आ रही हैं। कुछ इस तरह की तीन अपवर्ड जाने वाली रेखाएं जो यहाँ पर काफी बेनिफिट्स इन्हें देने वाली हैं। इस तरह की रेखाओं को हम प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं और जिनके भी हाथ पर इस तरह की प्रोग्रेस लाइंस बनती हैं, ऐसे व्यक्ति लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस कर लेते हैं। और जब ये रेखाएं लाइफ लाइन से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हैं तो इंडिकेट करती हैं कि ऐसा व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस पाता है। ओवरऑल कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम मुझे इनके गुरु माउंट पर नजर नहीं आ रही। गुरु माउंट यहाँ पर काफी उभरा हुआ है जो इन्हें स्पिरिचुअल टाइप की नेचर भी देगा और साथ ही साथ काफी बेनिफिट्स फैमिली की तरफ से अच्छी जो खुशियां हैं व्यक्ति को रहती हैं, पुत्र सुख मिलता है इस तरह का गुरु माउंट होने से, तो वो सभी चीजें लाइफ में इनके रहने वाली हैं। तो चलिए आगे देखते हैं शनि माउंट को। शनि माउंट आप देख सकते हैं यहाँ पर दबता हुआ नजर आ रहा है। दबा हुआ शनि माउंट व्यक्ति को काफी मेहनत करवाता है, तो यहाँ पर लाइफ में अप्स एंड डाउन्स का सामना भी इन्हें करना पड़ेगा, काफी मेहनत भी रहेगी। समय समय पर लाइफ में फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का भी लाइफ में सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि मैं यहाँ पर देख रहा हूं इनकी जो भाग्य रेखा है वो बीच में यहाँ पर रुकती हुई और राहु रेखाओं से कटती हुई नजर आई। यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्टीज की एज में यह रेखा कट रही है, थर्टी सिक्स की एज से यह फिर से आगे बढ़ रही है और इस तरह से एक और रेखा जो जिसको हम सहायक रेखा कह सकते हैं वो यहाँ से आगे की तरफ बढ़ती हुई इस तरह की फॉर्मेशंस बन रही है शनि रेखा में, जो यहाँ पर एक स्मूथ पैटर्न में नहीं चल रही है, अलग-अलग ब्रोकन होकर चल रही है। लेकिन थर्टी सिक्स की एज के बाद दोबारा से यह रेखा स्ट्रेंथ गेन करती हुई जो इंडिकेट करती है कि लाइफ में थर्टी सिक्स की एज के बाद और फोर्टी की एज के बाद लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस इन्हें देखने को मिलेगी। अदरवाइज उससे पहले कुछ स्ट्रगल रह सकती है, लाइफ में फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स रह सकती हैं और आगे चलकर यह प्रॉब्लम्स जो हैं दूर होती हुई नजर आ रही हैं। आगे आप देख सकते हैं इनके सूर्य माउंट को। सूर्य माउंट यहाँ पर शनि माउंट की भांति थोड़ा सा दबता हुआ नजर आ रहा है, बहुत उभरा हुआ सूर्य माउंट नहीं है और सूर्य माउंट के ऊपर कुछ हल्का फिश का चिन्ह बनता हुआ, यहाँ पर यह पूरी तरह से कंप्लीट फिश का चिन्ह नहीं है, कुछ इस तरह से एक हल्का चिन्ह बनता हुआ। और अगर यह डीप लाइन से बन जाता है और ज्यादा डार्क हो जाता है तब यह इन्हें काफी बेनिफिट्स दे सकता है। लेकिन फिर भी यहाँ पर कुछ इस तरह का चिन्ह बनने से व्यक्ति को नेम एंड फेम और अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में जरूर मिलती है। तो यहाँ पर एक छोटे साइज की लाइन इनके हाथ में सूर्य रेखा जिसको हम कहते हैं बहुत लंबी नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सूर्य रेखा कुछ इस तरह से। और यह जो ब्रांचेस हैं यह गर्डल ऑफ वीनस की ब्रांचेज हैं जो यहाँ पर इन्हें थोड़ी मूडी नेचर भी देगी। और सूर्य रेखा का शॉर्ट होना इंडिकेट करता है कि व्यक्ति को ओल्ड एज में चलकर ही इस रेखा के बेनिफिट्स मिल पाते हैं। जो सोशल सर्कल है, जो मान सम्मान है समाज में, वो ओल्ड एज में जाकर ज्यादा मिलता है। आगे देखते हैं इनके मरकरी माउंट को। मरकरी माउंट यहाँ पर काफी अच्छी पोजीशन में है। मरकरी माउंट को स्पेस अच्छी मिल पा रही है और मरकरी माउंट के ऊपर खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं जो यहाँ पर इन्हें सिंपैथेटिक नेचर तो देगी ही, साथ ही साथ यहाँ पर काफी अच्छा बिजनेस एक्यूमेन इनको देती हुई, जिनके हाथ पर ऐसी खड़ी रेखाएँ हों ऐसे व्यक्ति काफी क्लेवर माइंडेड होते हैं और बिजनेस करने में क्षम होते हैं। और यहाँ पर इनकी जो बिजनेस करने की एक और रेखा जिसे हम देखते हैं जिसको मरकरी लाइन कहा जाता है वो भी मौजूद है, जो यहाँ पर बेशक बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं है लेकिन एक डीप कट लाइन यहाँ पर मरकरी रेखा जो यहाँ पर थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ ऊपर बढ़ती हुई इस तरह की मरकरी लाइन बनती हुई जो यहाँ पर इन्हें लाइफ में बिजनेस के थ्रू काफी अच्छे बेनिफिट्स देती हुई दिखाई दे रही है। ओवरऑल यहाँ पर मनी ट्रायंगल कंप्लीट नहीं हो पा रहा। रीजन उसका ये है कि मनी ट्रायंगल के लिए तीन रेखाएँ चाहिए हमें। यह जो रेखा है ऊपर की तरफ चलती उसे मरकरी लाइन कहते हैं और यह जो रेखा है जिसे हम भाग्य रेखा कहते हैं वो यहाँ पर कुछ इस तरह से चलती हुई जो एक कंप्लीट फॉर्मेशन यहाँ पर मनी ट्रायंगल की नहीं बना पा रही। और यह जो रेखा है जिसे हम कहते हैं माइंड लाइन, यह तीनों रेखाएँ अगर यह रेखा भी जुड़ जाती कुछ इस तरह से और आगे की तरफ बढ़कर एक कंप्लीट त्रिकोण बना देती तब यह मनी ट्रायंगल पूरा होता। लेकिन यहाँ पर यह मनी ट्रायंगल पूरा नहीं हो पा रहा। कुछ इस तरह की फॉर्मेशन हो रही है जिसमें मनी ट्रायंगल खुला है जो इंडिकेट करता है कि व्यक्ति इनकम तो काफी अच्छी जनरेट करेगा लेकिन खर्चे काफी ज्यादा हो सकते हैं। आगे देख सकते हैं इनकी मेजर लाइंस को। यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा इनकी जो लाइन ऑफ हार्ट है वो सीधा आगे बढ़कर गुरु माउंट तक पहुँचती हुई बहुत ही अच्छी रेखा मानी जाती है जब यह रेखा कुछ इस तरह से आगे की तरफ बढ़कर गुरु माउंट तक पहुँच जाती है। गुरु माउंट का जो एरिया है यहाँ से शुरू होता है, गुरु माउंट तक इस रेखा का पहुँचना इंडिकेट करता है कि व्यक्ति काफी ऑनेस्ट रहेगा, काफी लॉयल रहेगा, धर्म कर्म के काम करने वाला होता है। दिल से धार्मिक ऐसे लोग होते हैं जिनकी जो भाग्य रेखा, जो हृदय रेखा है वो पूरी तरह से आगे बढ़कर गुरु माउंट तक पहुँच जाए। तो काफी अच्छी लाइन है यहाँ पर और डीप कट लाइन है जो इन्हें एक अच्छे दिल का मालिक बनाती है। कुछ हल्की हल्की छोटी ब्रांचेस यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह की ब्रांचेस मौजूद हैं इनकी हार्ट लाइन के ऊपर जो थोड़ा सा नेगेटिव रिजल्ट देती हैं। इस तरह की छोटी लाइंस होने की वजह से इमोशनल सेटबैक्स मिलते हैं लाइफ में और उन्हीं लोगों से हम उनकी तरफ से इमोशनली हर्ट होते हैं जिनके साथ बहुत ज़्यादा हमारी अटैचमेंट होती है। तो यहाँ पर कुछ ऐसी रेखाएँ जो इनको इमोशनली सेटबैक देती हुई भी नजर आ रही हैं। अदरवाइज हार्ट की हेल्थ को अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी हेल्थ रहनी चाहिए। हल्की ओवरलैपिंग हार्ट की लाइन में यहाँ पर मुझे नजर आ रही है, बहुत ज़्यादा इसका नुकसान तो नहीं होगा। इस एरिया में थोड़ा सा ओवरलैपिंग होना ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स इनको दे सकता है। अदरवाइज हार्ट की लाइन में कोई भी मेजर इशू नजर नहीं आ रहा। आगे देखते हैं इनकी माइंड लाइन को, तो आप देख सकते हैं माइंड की लाइन अंदर से चलती हुई, मंगल एरिया से माइंड की लाइन चलती कुछ इस तरह की फॉर्मेशन बनाती हुई। माइंड की लाइन जब भी इस इनर मार्स के एरिया से चलती है, जो यहाँ पर इनका काफी प्रोमिनेंट है, जिस वजह से थोड़ी अग्रेसिव नेचर भी रहेगी, थोड़ा गुस्से वाला स्वभाव भी इनका रह सकता है। यहाँ से इस लाइन का चलना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफी प्लानिंग्स करता है लाइफ में, और उन प्लानिंग्स को जब शुरू करना होता है, इंप्लीमेंट करना होता है, वो भी कर लेता है, लेकिन आगे चलकर उसमें चेंजेस करते रहना व्यक्ति की नेचर हो सकती है। अदरवाइज माइंड लाइन काफी अच्छी है, बिल्कुल एक अच्छी लंबाई में, जो यहाँ पर एक शार्प माइंड को इंडिकेट कर रही है, लेकिन साथ में थोड़ी जल्दबाजी में प्लानिंग्स करना और उसमें बाद में डिसीजंस ना ले पाना और चेंजेस करते रहना, इस तरह की नेचर भी इनकी रहने वाली है। चलिए आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। लाइफ की लाइन यहाँ पर काफी स्ट्रांग है, लंबी लाइफ की रेखा, और अगर देखा जाए तो यहाँ पर लगभग 85 प्लस की एज को शो करती हुई इनकी लाइफ लाइन में देख पा रहा हूँ। अब देख सकते हैं लाइफ की लाइन यहाँ से चलती हुई लगभग यहाँ तक पहुँचती हुई, काफी गुलाई में और लंबी रेखा, और यहाँ पर एक फिश का चिन्ह क्रिएट होता हुआ। इस तरह का फिश का चिन्ह जो केतु एरिया के ऊपर जिसको हम कहते हैं, यह काफी लाभदायक माना जाता है। जिनके भी केतु एरिया के ऊपर ऐसा फिश का चिन्ह बनता है, ऐसे व्यक्ति लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग करते हैं और इसके तरह का चिन्ह होने से व्यक्ति को अचानक धन लाभ होने के चांसेस भी रहते हैं, इनहेरिटेड प्रॉपर्टी मिलने के चांसेस रहते हैं, तो यह काफी बेनिफिक चिन्ह है। उसके अलावा आप देख सकते हैं कुछ स्ट्रेस लाइंस, यहाँ पर एक स्ट्रेस लाइन में देख पा रहा हूँ 40 के आसपास की एज में इनकी लाइफ लाइन को डिस्टर्ब करती हुई, जिस वजह से किसी हेल्थ इश्यूज का या फाइनेंशियल प्रॉब्लम का इन्हें सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि यह रेखा इनकी लाइफ लाइन, माइंड लाइन और इनकी जो माइंड लाइन के साथ भाग्य रेखा है, इन सभी रेखाओं को क्रॉस करती हुई आगे बढ़ रही है, तो यह एक स्ट्रेस रह सकता है 40 के आसपास की एज में इनको। और एक स्ट्रॉन्ग लाइन यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसे मंगल रेखा कहते हैं, वो भी मौजूद है। मंगल इनका काफी स्ट्रांग है, जिस वजह से अग्रेसिव नेचर रहेगी, और इस तरह की रेखा होने से व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी अच्छी जमीन जायदाद भी बना लेता है, तो उस चीज के भी चांसेस स्ट्रांग रहेंगे। और शुक्र एरिया के ऊपर बहुत सारी डीप लाइंस, वरी लाइंस जो फैमिली की तरफ से वरीज व्यक्ति को देती हैं, चिंताएँ रहती हैं, अर्निंग की चिंताएँ, फैमिली को किस तरह से संभालना है, इस तरह की चिंताएँ व्यक्ति को, वरीज जो अननेसेसरी हैं वो व्यक्ति को मिलती हैं जब इस तरह की काफी सारी रेखाएँ शुक्र माउंट के ऊपर नजर आए। चंद्र एरिया के ऊपर भी कुछ ऐसी लाइंस आप देख सकते हैं, इस तरह की लाइंस जो परकशन एरिया पे हमें नजर आती हैं। यह रेखाएं व्यक्ति को शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग देती हैं। शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग के साथ साथ एंग्जाइटी जैसी प्रॉब्लम भी रहती है और ऐसा व्यक्ति अपनी एंग्जाइटी को दूर करने के लिए भी ट्रैवलिंग्स करता है। तो यहाँ पर ट्रैवलिंग काफी ज्यादा रहेगी। एक रेखा जिसे हम विया लसिविया लाइन भी कह देते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह की लाइन बनती हुई। यह रेखा कहलाती है विया लसिविया लाइन, जो कि लाइन ऑफ एडिक्शन भी कहलाती है। इस तरह की रेखा होने से व्यक्ति को लाइफ में किसी ना किसी तरह की एडिक्शन होने के चांसेस भी रहते हैं। तो यह रेखा जो है बहुत ज्यादा शुभ नहीं मानी जाती। जिनके भी हाथ पर चंद्र एरिया और शुक्र एरिया को ज्वाइन करने वाली ऐसी रेखा मौजूद हो, इन्हें कोशिश करनी चाहिए कि किसी तरह के नशे में ना पड़े, किसी तरह की एडिक्शन में ना पड़े या किसी तरह की मेडिसिन जो रेगुलर लेनी पड़ती है इस तरह की मेडिसिन को भी थोड़ा अवॉइड करें, क्योंकि किसी भी तरह की एडिक्शन लाइफ में होने के चांसेस बढ़ जाते हैं जब इस तरह की वीएलसीवीएल लाइन हाथ में मौजूद हो। तो यह कुछ एनालिसिस थे मेरी तरफ से इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।